न्यू दुर्गा ज्वेलर्स सिरसा। खारिया वाले प्रभुजी सोनी व पीली मंदोरी वाले सज्जन सोनी का भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त मशहूर hallmark jewellery showroom. New Durga jewellers Parshuram Chowk Sirsa. अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें नौ आठ एक तीन नौ तीन दो शून्य शून्य एक या नौ चार छः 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 नौ सात दो एक सात।
नमस्कार, मैं हूँ प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Sadaknama डॉट कॉम। इस वक्त मैं मौजूद हूँ ऐलनाबाद में और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि ऐलनाबाद का वाइस चेयरमैन का चुनाव था जो पिछले दो बार से, यानी कि इससे पहले भी स्थगित हो गया और आज भी इसको स्थगित कर दिया गया है। इसको लेकर के बातचीत करने के लिए हमारे साथ इस वक्त कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, पूर्व में जिला अध्यक्ष रहे मलकीत सिंह खोसा। खोसा जी, इस फैसले को आप किस तरह से देखते हैं? पहले भी चुनाव है वो स्थगित किया गया और आज भी चुनाव है वो स्थगित किया गया है और बताया ये गया है कि एसडीएम की तबीयत खराब है। हालांकि अभय सिंह चौटाला है, उन्होंने भी बयान जारी किया है, उन्होंने भी कहा है कि अगर तबीयत खराब है तो किस डॉक्टर से दवाई ली है वो बताए, या देर रात तक तो मेरी बात हुई थी तो तबीयत उनकी ठीक थी, उसके बाद तबीयत खराब हो गई, या सरकार की तबीयत खराब है, इस तरह के आरोप जो लग रहे हैं, आपका क्या मानना है इसको लेकर?
ऐसा है कि ये चुनाव का जो एम एमसी वगैरह हैं, जो इसके वोटर थे वाइस प्रेसिडेंट चुनने के लिए, उनको 11 बजे असेंबल होने के लिए बोला गया था।
जी, जी, जी,
और मैं समझता हूं कि ये 11 बजने से कोई पाँच सात दस मिनट पहले ये पोस्टपोन की बात आई है।
जी,
तो मेरे अंदाजे से के मुताबिक तो ये है कि बीजेपी अपने आप को यहाँ कमज़ोर स्थिति में जो है वो महसूस कर रही थी।
जी,
उनको भरोसा नहीं था कि भी हम हमारा कैंडिडेट जो है यहाँ से वाइस प्रेसिडेंट बनेगा, तो इसलिए उन्होंने सरकारी जो मशीनरी का दुरुपयोग करके ना इसको ऐन मौके पे आके टाला है।
हम्म,
अगर तबीयत खराब वाली बात होती तो तबी वो तो सुबह पाँच सात बजे भी, आठ बजे भी, नौ बजे भी ये बात आ जानी चाहिए थी कि एसडीएम साहब की तबीयत खराब है।
जी,
पाँच मिनट पहले वाली बात तो नहीं होनी चाहिए थी।
जी,
तो मैं तो ये समझता हूँ कि ये मौजूदा जो हमारी बीजेपी की सरकार है उसकी कमजोरी है और वो आना बहाना बढ़ा के वो वो किसी न किसी तरीके से जो उनके विरोध की जो वोट है उनमें सेंध लगाने के लिए उन्होंने समय मांगा है एक किस्म का।
जी। बाकी क्या कहना चाहेंगे, आ, आज ऐलनाबाद को लेकर के भी हम चर्चा करें या पूरे देश भर को लेकर के चर्चा करें तो क्या कुछ कहना चाहेंगे, किस तरह के माहौल है? कल कांग्रेस ने भी बड़ा प्रदर्शन किया जीएसटी महंगाई के खिलाफ, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जहाँ तक मैं समझता हूँ माहौल की बात है,
जी,
तो जो आज माहौल है देश का, पीछे कभी ऐसा माहौल नहीं रहा।
जी।
चाहे बेरोजगारी की बात है, चाहे महंगाई की बात है, चाहे भ्रष्टाचार की बात है।
जी। जी।
ऐसा माहौल पहले आम आप जनता से सुन सुन सकते हो कि भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा बढ़ गया। बेरोजगारी ये है कि अगर 10 पोस्टें कहीं निकलती हैं तो वहाँ दस हज़ार आदमी अप्लाई करता है, वो भी उसके बाद दस आदमियों को भी नौकरी मिलेगी उसका भी कोई भरोसा नहीं होता। तो लेकिन ये मैं समझता हूँ कि जो मौजूदा सरकार है, इन्होंने एक तंत्र पकड़ लिया कि जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसको इन्होंने अपने कब्जे में करके ये सच को तो झूठ के तौर पे जनता के सामने परोस लेते हैं और झूठ को सच के सामने परोस लेते हैं, और जो असली मुद्दे हैं जो हमारे देश के सामने उनको डाइवर्ट करते हैं और जो लोगों को इमोशनल मुद्दे ला के लोगों के सामने रखते हैं कि जिसके ऊपर चर्चा होती है और कोई आदमी अगर सही तरीके से बोलता है, ये कहता है कि भी आप सही मुद्दों नहीं लेके आते, ये मुद्दे इमोशनल मुद्दे लेके आते हो, तो फिर उसको ये देशद्रोह का नाम देते हैं।
जी।
तो हर आदमी फिर उस बात से देशद्रोही बनने से घबराता है।
जी। तो आज हर घर तिरंगा, सरकार का एक विजन है कि हर घर तिरंगा फैलाया जाए, उसको लेकर के भी ज़ोर शोर से अभियान चल रहा है। डिपो होल्डर्स है उनके पास भी तिरंगा भेजा गया है। क्या कुछ कहेंगे, इससे एक देशभक्ति की भावना है वो पैदा होगी हर व्यक्ति में?
देखिए, वैसे तो ये चीज़ कोई भावना पैदा करने से अपने आप तिरंगे से नहीं पैदा होती।
जी।
ये तो हमारा एक, हम भारतवासी हैं, हर भारतवासी के मन में और हर आदमी के मन में जिस देश का भी वो वासी होता है उस देश के प्रति भावना तो होती होती है।
जी।
दूसरे देश के प्रति कैसे भावना होगी? आज जो भी हिंदुस्तान का में पैदा हुआ है उसकी भावना तो हिंदुस्तान के प्रति ही होगी, मतलब उसकी जो देशभक्ति तो अपने देश के प्रति ही होगी, किसी दूसरे के देश के प्रति तो हो नहीं सकती।
जी। जी।
जिस जो तरीका अख्तियार किया जा रहा है ना, मैं नहीं समझता कि इन बातों से जो है कोई देशभक्ति पैदा होगी कि तिरंगा बांटने से, और वो भी हर आदमी से पैसे लिए जाएं, और कई तो यहाँ तक भी बात आती है, मीडिया में बात आई है कि इसके पीछे कोई बिजनेस की बात भी है तिरंगा बांटने के पीछे, जबकि लोगों में हमें वैसे ही भावना उनके जो है ना देश में अच्छा माहौल पैदा करके जो है ना भावना पैदा करनी चाहिए।
जी।
तो ये वैसे तो चलो इसमें हर भारतीय अपने आप ही जो है ना वो तिरंगा सब सबके लिए प्यारा है, चाहे वो किसी पार्टी से बिलोंग करता है, किसी धर्म से बिलोंग करता है, तिरंगा झंडा को हर आदमी प्यार करता है, क्योंकि वो देश का झंडा है और अपने देश को हर आदमी प्यार करता है। जिस देश में भी कोई रहता है वो देश अपने को प्यार करता ही करता है। लेकिन जिस तरीके से मैं समझता हूँ ये जो ये जो कर रहे हैं, ये बातें सरकारी लेवल पे हो रही है, जो बेसिक मुद्दे हैं ना उनको डाइवर्ट करने के लिए ताकि उनके ऊपर लोगों का ध्यान ना जाए, तो ऐसे नकली बातें जो है ना रोज़ नई न, कोई ना कोई चीज़ ला के लोगों के सामने रखी जाए ताकि लोग उसी के ऊपर ही कंसंट्रेट करें और जो असली मुद्दे हैं लोगों के जीवन के साथ संबंधित हैं, जो जो आर्थिकता के साथ संबंधित हैं, लिविंग स्टैंडर्ड उनका कैसे सुधरे, एजुकेशन का, हेल्थ का, ये सारे सुधार कैसे हों, उन मुद्दों को डाइवर्ट करने के लिए ये एक सेकेंडरी मुद्दे ला ला के लोगों के सामने रखे जा रहे हैं।
जी। बाकी क्या कुछ कहना चाहेंगे सर? कांग्रेस में लंबे समय से संगठन नहीं बन पाया है, आप भी जिला अध्यक्ष पहले रहे हैं, क्या कुछ है? पूरी टीम है, क्योंकि पहले नगर निकाय चुनाव हुए और अब चूँकि पंचायत के चुनाव भी आने बाकी हैं, और कांग्रेस है वो किस तरह से इन चुनाव को लेकर के प्रयास करेगी, क्या प्लानिंग रहेगी?
जहाँ तक संगठन का सवाल है, वैसे तो ये मैं समझता हूँ ये मुद्दा हमारे हाई कमांड का मुद्दा है, पता नहीं किन परिस्थितियों के कारण ये नहीं हो रहा, जो कि संगठन का होना आवश्यक है।
जी। जी। जी।
संगठन के बगैर पार्टी का संचालन मुश्किल हो जाता है, क्योंकि फिर कोई आदमी जिम्मेवारी नहीं समझता।
जी।
जब संगठन बन जाता है तो जो संगठन में लोग पदाधिकारी होते हैं वो हर काम के लिए, पार्टी के हर प्रोग्राम को सफल बनाने के लिए वो अपनी जिम्मेवारी समझते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी मैं समझता हूँ कि संगठन ना होने के बावजूद भी कांग्रेस जनों ने कभी भी जो भी पार्टी हाई कमांड की कॉल आई है उसके ऊपर डट के जो है ना पहरा दिया है और उसके ऊपर बाकायदा एक्शन किया है। जो पार्टी की तरफ से हदायत आई है, कांग्रेस जना ने कभी ऐसा महसूस नहीं होने दिया भी हमारा संगठन नहीं है। हम लोगों ने, कांग्रेस जनों ने जब भी कॉल करी है, बिना वो किसी उस बात के हर वर्कर जो है उन्होंने पार्टिसिपेट किया है और जो भी उसमें हमारी ड्यूटी बनती थी वो निभाई है। और विरोधी पार्टी का रोल भी जो है वो कांग्रेस पार्टी लगातार निभा रही है, देश में भी और हरियाणा प्रदेश में।
थैंक यू, धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ मलकीत सिंह खोसा। लगातार हमारे साथ बने रहिए और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिए ताकि तमाम।